नमस्कार किसान भाइयों, रियल किसान चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, जैसे आप देख रहे हो कि ये मैं अपने मक्के के खेत में खड़ा हुआ हूँ और मक्के के खेत में मैं आज जिस टॉपिक पर बात करने वाला हूँ वो इसमें सुंडी के ऊपर बात करने वाला हूँ, क्योंकि मक्के की फसल करना बहुत आसान है लेकिन इसकी सुंडी मारना बहुत ही आजकल मुश्किल हो गया है। तो किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के निशान को प्रेस करके दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, जैसे मैंने आपसे कहा कि मक्का की सुंडी का बहुत ही विकराल प्रकोप होता है, जिससे हमारी मक्का की फसल पूरी तरीके से चौपट हो जाती है और किसान भाई इसमें दो तीन स्प्रे लगाने के बाद इतना महंगा सिस्टम पड़ जाता है कि फिर मक्का में कुछ बचत रहती ही नहीं है, सब वो दवाई में ही चली जाती है। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एकदम बिल्कुल संपूर्ण समाधान मक्का का। तो सबसे पहले मैं आपको ये खेत कि ये जो मक्के का खेत है, ये देखो हमारा है, ये लगभग जो अभी हमारी मक्का है ये पंद्रह सोलह दिन की हो चुकी है, जो कि आप देख रहे हैं ये लगभग एक एक फुट की हो गई है और पंद्रह सोलह दिन की है। अब इसमें जो भयंकर समस्या आती है वो आती है सुंडी की। तो सुंडी का बिल्कुल फ्री और सरल तरीके से किस तरीके से खात्मा कर सकते हैं बिना किसी खर्चे के। तो जैसे मैं आपको दिखाऊं अभी कि जैसे ये पौधा है, अब आप इसको गौर से देखेंगे तो इसमें देखो सुंडी लग चुकी है। आप इसके नीचे अगर पोंगा में भी देखेंगे तो ये सुंडी का ही प्रकोप है। इसी तरीके से ये देखो, इसको भी लगभग सुंडी ने खा रखा है, धीरे धीरे खा ही रही है। ऐसा कोई भी लगभग ज़्यादातर पौधे इसी तरीके से हैं, ये सुंडी इसको खाई जा रही है। अब इसमें जो किसान भाई हैं वो क्या करेंगे, महंगी से महंगी दवाइयों का स्प्रे करेंगे और आप इस बात की गांठ बांध लीजिएगा कि जितनी आप स्प्रे करेंगे उतना ही आप परेशान रहेंगे, क्योंकि ये जो कंपनियां हैं ये लूटने के लिए आई हैं, आपको आबाद करने के लिए नहीं आई हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना ही चाहिए। तो इसका हम बिल्कुल फ्री में कैसे इलाज कर सकते हैं, तो मैं आपको इसका एक एकदम से सरल और सटीक आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ। जैसा किसान भाइयों, अभी आज मैं इस खेत में अपने में सिंचाई करने वाला हूँ और आप देख रहे हैं, ये देखो, आपको देखो दिखाएं, ये देखो सुंडी है इस पर, ये देखो, ये देखो सुंडी है, ये पत्ता देखो खा रही है ये वाली, ये देखो सुंडी पत्ता खा रही है। अब हमने इस पे क्या किया है, बिल्कुल फ्री और सरल तरीका। जैसे आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें देखो ये यूरिया, आप देख रहे हैं ये दाने देखो डले हुए हैं सफ़ेद सफ़ेद से, ये सब यूरिया मैंने यूरिया मैंने बखेर के दी है। अब इसमें होता क्या है कि जैसे ही हम इसमें यूरिया बखेर के देंगे तो ये जैसे कि ये दाना है, ये दाना है यूरिया का, ये यूरिया का दाना है। अब हम इसको क्या करेंगे, अगर बखेर के देंगे तो बखेर के देने से होता क्या है कि इसका जो पोंगा है, इसका जो पोंगा है तो इसके अंदर जो है वो चला जाएगा यूरिया का दाना। जैसे अभी मैंने ये डाला तो ये हमने डाल दिया पोंगे के अंदर। अब जब इसको उछाल के देंगे तो ऑटोमेटिकली इसके अंदर दो चार दाने चले ही जाएंगे और जो ये दो चार दाने जाएंगे तो ये जैसे कि सुंडी है तो जैसे ही ये इसके अंदर जाएगी या पोंगे के अंदर जो बैठी हुई है, तो जैसे ही यूरिया इसमें घुलेगी तो नाइट्रोजन जैसे ही घुलेगी तो ये इतनी हार्ड और गर्म होती है कि तुरंत ये सुंडी का संपूर्ण विनाश कर देगी। तो इसीलिए इसी तरीके से अब जैसे ये है, अगर थोड़ी देर मैं इस पर सकोच करूँ, एक यूरिया यूँ दाना ले लूँ प्रैक्टिकल के लिए, और मैं अगर इसके पास इसको रख दूँ, ये देखो मैंने दाना रखा। अब आप देखेंगे ये देखो जैसे मैंने दाना रखा है तो ये देखो भागने लगी, ये देखो, ये देखो। और जैसे ही दाना घुलनशील अवस्था में आएगा और ये सुंडी का तुरंत समापन कर देगा। तो ये है किसान भाइयों बिल्कुल फ्री का ट्रीटमेंट और ज़बरदस्त इलाज। अगर makkakikheti में सुंडी का निदान करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छे से और सरल तरीके से, जब तक मक्के में आपका हाथ यूं पहुंच जाए तब तक आपको जो है जितनी भी फर्टिलाइज़र देनी है वो उला उला के देनी है, मतलब बखेर के देनी है, सिंचाई के साथ नहीं देनी, इसको बखेर के देनी है। ऊपर से आप इसकी सिंचाई कर देंगे तो जो दाना है वो दाना के अंदर चला जाएगा, इसके अंदर चला जाएगा और ऑटोमेटिकली आपकी जो सुंडी है वो समाप्त हो जाएगी। तो ये बिल्कुल क्या हुआ है, मैं तीन वर्षों से लगभग मक्का लगा रहा हूँ और मैंने कभी भी एक भी स्प्रे मक्का के अंदर नहीं दी है और शानदार मक्का हमारी निकलती है बिना सुंडी के, क्योंकि इसमें हम दो तीन खाद तो ऐसे ही उला उला के दे देते हैं। फिर उसके बाद जब हमारे यहाँ तक कंधे तक आ जाती है फिर हमें इसमें उला के देने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि उस समय बाली निकल आती है और भुंटे के कगार पर होती है, फिर इसमें सुंडी का इतना ज़्यादा प्रकोप होता ही नहीं है, शुरू शुरू की अवस्था में ही ज़्यादा होता है। तो किसान भाइयों, अगर ये आपको जानकारी पसंद आई हो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो। नमस्कार, धन्यवाद।